मैं दॉक्तर राजीव लोचन डिरेक्टर बर्रामपुर हमारा चिकिस साल है उत्तर प्रदेश का एक बहुत ही प्राचीन चिकिस साल है इस वर्ष इसके डेड़ सो साल पूरे हो रहे हैं इसकी शुरुवात रेजिंसी हिल डिस्पेंसे की तरह हुई थी अठारा सो उनत्तर में तब से बढ़ते बढ़ते जड़ा साब बलांपुर ने के सबकुरूण सर्जरी हो रही है अईश्मान भारत के माध्यम से एक मरीद एडमिट किया गया जिसको गॉल्बडर में पत्रिया थी उसका लेप्रियों सब करें अब अब ये-दी तिमिय से खए हो और अनेक क्यिस ताट की विभी मारियों की हैं वह मैं वो अपने यहाँ आज व्याक्ष्यान देंगे इसी कड़ी में सुबह डॉक्टर S.C. राय जो यहां के बहुत फेमस सर्जन रहे पदम श्री रहे लखनों के दो बार मेयर भी रहे उनकी आज में हमने गत वर्ष से एक ओरेशन शुरू किया है डॉक्टर S.C. राय मेमोरियल ओरेशन गत वर्ष सुनील प्रधान जो संजय गांधी के एक बहुत ही एमिनेंट प्रोफेसर हैं दुनिया में उनका नाम है आज उन्होंने अपना लेक्चर दिया जिसमें उन्होंने बताया कि रिसर्च कैसे करनी चाहिए और भारत में भी रिसर्च हो सकती है और बड़ी गुरुवत्ता की ह सकती है यह बात उन्होंने सब को बताई कि हमें इस पा ध्यान रखना चाहिए कि हम हमेशा रिसर्च के लिए कुछ ने कुछ खोचते रहें इसके बाद कल हमारा एक रंगा-रंग कार्क्रम होगा और परसों माननी मुक्रमंत्री जी पधार रहे हैं हमारे चिकित साले में और बहुत सारे काम जो पिछले साल से हम लोग कर रहे हैं उसमें से कुछ काम कल वो जैसे की आईस्यू बना है हमारा उसका लोकारपन करेंगे एक सिक्स्टीन स्लाइस का सीटी स्कैन शूरू हो गया है उसका लोकारपन करेंगे और देस बेट का ब्रदिजन वार्ट शुरू इसके इलावा हमारे चिक्साले को जल्दी MRI लगने वाला है उसका भवन का पैसा आ चुका है जो हमने ट्रांस्टर कर दिया उसका शिलान्याद भी माननी मुख्यमंत्री जी कल करेंगे इसके इलावा हमारा निविदन रहेगा माननी मुख्यमंत्री जी से कि ये 150 साल पुरा ये ब्रणापुची के साले की हम लोग एक सहपोज करते हैं जिसमें पौध क्लाश से लेके डिरेक्टर तक सभी लोग उसमें आते हैं हमारे जितने रिटाइर अभिकारी है वो भी आते हैं !! हमारे मीडिया के लोग भीissकारी or other देखिए ऐसा है मैंने आपको बताया चिकिस्टकों की कमी थोड़ी सी है नब्बे में यहां 130 डॉक्टर्स थे आज 64 डॉक्टर्स हैं तो वही कमी के लिए हमने मन्तिरी से भी निवेदन किया है बाकी जब सुविधा बढ़ती है तो संख्या बढ़ती है हमारी प्रमुक मांग यही है कि हमें एक नई बिल्दिंग दी जाए और हमें चिकिस्टकों की संख्या हमारे यहां कम से कम 1.500 करी जाए तभी वह कार्य जितना यहां पे लोड है आठ हजार से बारा हजार की हमारी ओपीडी का लोड है पहले हमारी तीन लाग पितॉल्दी जाचे हुआ करती थी हमने उसको 24 गंटे कर दिया तो अब 9 लाग जाचे होती है और हमारा ISO certified हमारी लैब हो गई है तो गुणवत्ता इतनी अच्छी है कि लखनों में शाद सबसे अच्छी लैब हमारी है तो ऐसे में काम तो बढ़ रहा है उस काम को करने के लिए डॉक्टर्स तो चाहिए ही पैरामेटिक्स भी चाहिए दवा हमें काफी मिल रही है उसको बाटने में कई बार दिक्कत आती है ऐसा मालूम पड़ा है उसको हम लोग स्ट्रीम लाइन कर रह तो अब प्री हो रहे हैं सीटी स्कैन के लिए सिर्फ पांसो रुप्या शुर्ट रखा गया है और गरीब लोगों को वह भी प्री हो जाता है और एमराइए के लिए जो भी शुर्प में दार्ट किया जाएगा वो रखा जाएगा मगर उसमें सब जगह यह एक आप्शन है कि जो गरीब है उसको एक पैसा नहीं देना पड़ेगा